Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, पुस्तकालय अध्यक्ष, Bihar Librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वाले तमाम विद्यार्थियों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं दोस्तों। जैसा कि आप सभी को पता है कि बिहार में बहुत जल्द librarian की वैकेंसी, librarian की बहाली आने की संभावना है दोस्तों। और आप सभी जो हैं इस तैयारी में जो है तैयारी कर रहे हैं लोग, इस तैयारी को और ज़्यादा बढ़ाइए ताकि क्या है कि आप जल्द से जल्द सिलेबस को पूरा करके बार-बार रिवीजन कर सकें। और रिवीजन करने से क्या होगा दोस्तों, आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा दोस्तों। आइए शुरुआत करते हैं आज का जो क्लास है। अभी तक हमने बेसिक क्लास शुरू की है ताकि हम आपके जीरो से आप लोगों को हीरो बना सकें। Library Science की स्पेशल सीरीज शुरू की मैंने बेसिक, ताकि आपको पता हो जाएगा इस इन क्लास के माध्यम से ये चीज़ आपको पता चल जाएगी कि भाई Library Science को कैसे पढ़ा जाए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कि आपने मुझे इतना प्रेम और स्नेह दिया है। इस क्लास को लास्ट तक देखिएगा और कमेंट कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सभी से कह रहा हूं कि पेन और रजिस्टर अपने हाथ में ले लीजिए, जो चीज़ें मैं लिखा रहा हूं उसको भी आप नोट करके देखिए ताकि आपको पता चलेगा दोस्तों। जो विद्यार्थी जो नए हैं, जो पहली बार देख रहे हैं, उन सभी से ये कहना चाहता हूं कि आप हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है O S I for library science, इसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ये भारत का सबसे बड़ा लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस चैनल है, ठीक है ना, जहां पर आपको हर छोटी मोटी अपडेट आपको मिलती रहेगी दोस्तों। और जो विद्यार्थी जिन्होंने अभी तक हमारा ऐप डाउनलोड नहीं किया है, तो आप सभी से निवेदन है कि ऐप डाउनलोड कीजिए और ऐप के अंदर जो हमारा फ्री कंटेंट है वो फ्री कंटेंट जाकर आप कोर्स में जाकर देखिए, तब जाकर आप देखोगे तब आपको पता चलेगा कि वास्तव में Library Science को कैसे पढ़ा जाता है दोस्तों। और अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। ये मेरे पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है, ताकि आपको बात भी करनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप इसमें कभी भी ले सकते हैं दोस्तों। ठीक है, thank you very much. आप क्लास शुरू करते हैं दोस्तों आगे। आज हम जो है और भी बहुत सारी बेसिक चीज़ें के बारे में पढ़ने वाले हैं दोस्तों। अभी तक हम day one, day two, day three में और भी बहुत सारी चीज़ें पढ़ी। आज हम और इम्पोर्टेंट जो फैक्ट है, इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं Library Science की, उसके बारे में हम बात करते हैं दोस्तों। मैं वही चीज़ें आपको पढ़ा रहा हूँ जो हमेशा कंपटीशन एग्जाम में पूछी जाती है, क्योंकि मैंने भी बहुत सारे कंपटीशन एग्जाम दिए हैं। फिर कहीं ना कहीं राजस्थान वाले मेरा अच्छी रैंक की, अच्छी रैंक से मेरा सिलेक्शन हुआ था। वो जो अनुभव जो मैंने उस समय महसूस किया, जो चीज़ संघर्ष जो मैंने देखा, उसी संघर्ष के आधार पर, उसी अनुभव के आधार पर आप लोगों को मैं मार्गदर्शन कर रहा हूं। और मेरा मानना है कि मेरा मार्गदर्शन और आपकी मेहनत एक दिन जरूर, ये दोनों चीज़ें जब आपस में मिल जाएगी, मेरा मार्गदर्शन और आपकी मेहनत, मार्गदर्शन और मेहनत जब एक दिन आपस में मिल जाएगी तो एक दिन आप जो है लाइब्रेरियन जो है पद पर आप जो है सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों। आइए शुरुआत करते हैं। आज का जो एक इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आ रहे हैं दोस्तों, कुछ बेसिक चीज़ें बता रहे हैं। आज हम बात करते हैं दोस्तों नालंदा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी। किसके बारे में बात करते हैं दोस्तों? नालंदा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी। तो नालंदा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। बहुत सारी हम पब्लिक लाइब्रेरी के बारे में भी हमने पता किया था और अभी तक हमने पब्लिक लाइब्रेरी के अलावा हमने और भी लाइब्रेरी पढ़ी है, डिपॉजिटेड लाइब्रेरी भी पढ़ी है, मेडिकल लाइब्रेरी भी पढ़ी है हमने पिछली दो तीन क्लासों में। आज हम बात करते हैं दोस्तों नालंदा विश्वविद्यालय पुस्तकालय, नालंदा नालंदा विश्वविद्यालय, नालंदा विश्वविद्यालय पुस्तकालय, उसके बारे में आज हम चर्चा करते हैं दोस्तों, ठीक है। ये कई बार पूछा जाता है कि नालंदा विश्वविद्यालय जो है ये कहाँ पर है, कौन से राज्य में है दोस्तों। ये सबको पता है कि नालंदा जो है कौन से राज्य में है दोस्तों, बिहार राज्य के अंदर है। तो नालंदा जो यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी है वो कहाँ पर है दोस्तों, बिहार राज्य में है, वर्तमान के बिहार राज्य में नालंदा शहर के अंदर यहाँ पर स्थित है। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी। कई बार पूछा जाता है कि नालंदा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी की जो स्थापना है ये किसके द्वारा की गई थी, तो एक राजा था, उस राजा का नाम है किंग देवापाल। क्या नाम है दोस्तों? किंग देवापाल इन 16 एडी, ध्यान रखना 600 ईसा पूर्व जो है राजा देवापाल के द्वारा नालंदा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी की स्थापना की गई थी, ठीक है ना। तो नालंदा यूनिवर्सिटी जो लाइब्रेरी है इसकी स्थापना 600 ईस्वी ईसा पूर्व में जो है किंग राजा देवापाल के द्वारा इसको जो है स्थापना की गई थी दोस्तों। एस्टेब्लिश का मतलब क्या होता है दोस्तों? स्थापना करना, ठीक है। और नालंदा यूनिवर्सिटी के अंदर जो लाइब्रेरी है, ध्यान रखना, the library of Nalanda university, the library of Nalanda university, ठीक है ना। नालंदा यूनिवर्सिटी की जो लाइब्रेरी है उसका नाम क्या है? Is known as, उसको जाना जाता है, उसका नाम क्या है दोस्तों? धर्मगंज। क्या नाम है दोस्तों? धर्मगंज। ये कई बार सवाल पूछा जाता है परीक्षा के अंदर। क्या नाम है दोस्तों? धर्मगंज, ठीक है ना।
धर्मगंज, ध्यान रखना। तो परीक्षा में कई बार ये सवाल पूछा जाता है कि जो नालंदा यूनिवर्सिटी की जो लाइब्रेरी है, ठीक है ना, उस लाइब्रेरी का नाम क्या है दोस्तों? तो नालंदा यूनिवर्सिटी में जो लाइब्रेरी है उस लाइब्रेरी का नाम क्या है दोस्तों? धर्मगंज है। क्या है दोस्तों? धर्मगंज है, ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो नालंदा यूनिवर्सिटी जो लाइब्रेरी है, नालंदा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी, तो नालंदा यूनिवर्सिटी जो लाइब्रेरी है, सबसे पहले ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि वाज डेस्ट्रॉयड बाय, डेस्ट्रॉयड का मतलब क्या होता है दोस्तों? नष्ट करना, ठीक है ना। डेस्ट्रॉयड का मतलब क्या होता है दोस्तों? नष्ट करना, ठीक है ना। तो नालंदा यूनिवर्सिटी जो लाइब्रेरी है इसको डेस्ट्रॉय किया गया था किसके द्वारा दोस्तों? बख्तियार, बख्तियार खिलजी के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? बख्तियार खिलजी के द्वारा 1205 एडी ईसा पूर्व। कब भाई? 1205 में इसको जो है बख्तियार खिलजी के द्वारा जो है इसको नष्ट किया गया था, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना है कि सवाल क्या बनेगा। पहला सवाल बनेगा कि नालंदा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी जो कहाँ पर है या वर्तमान में किस राज्य में है दोस्तों? तो ये नालंदा शहर बिहार के अंदर है, ठीक है ना। लेकिन इसकी स्थापना किसके द्वारा? एक राजा देवापाल था, उन्होंने छह सौ ईसा, छह सौ ईसा पूर्व में उसकी स्थापना की गई थी। और नालंदा यूनिवर्सिटी के अंदर जो लाइब्रेरी थी उसका लाइब्रेरी का नाम क्या था? उस लाइब्रेरी का नाम था धर्मगंज। क्या था दोस्तों? धर्मगंज था। और फिर 1205 ईसा पूर्व में जो है बख्तियार खिलजी के द्वारा, बख्तियार खिलजी के द्वारा नालंदा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी को नष्ट किया गया था। किसके द्वारा दोस्तों? बख्तियार खिलजी के द्वारा नालंदा यूनिवर्सिटी को नष्ट किया गया था दोस्तों। अब हम दूसरी इंपॉर्टेंट चीज बात करते हैं दोस्तों। जो भी विद्यार्थी इसको देख रहे हैं आप बिल्कुल साथ साथ में पेन और रजिस्टर ले लीजिए और साथ साथ में नोट्स बनाइए दोस्तों, क्योंकि एक बार ही आपको टाइम लगेगा नोट्स बनाने में, लेकिन जब एक ही जब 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 कोई चीज़ें जब स्टडी मटेरियल एक ही रजिस्टर में सही जगह पर लिखा हुआ होगा तो एग्जाम से पहले जो है आपको रिवीजन आसानी से कर सकते हैं दोस्तों। देखो वैकेंसी आने के बाद पूरी दुनिया पढ़ना शुरू करती है, ध्यान रखना। जो 10% जो विद्यार्थी होते हैं वो 10% विद्यार्थी जो है वैकेंसी आने से पहले तैयारी करते हैं, क्योंकि उनका सपना होता है कि मैं librarian बनना है। तो आपने भी अगर सपना देखा है librarian बनने का तो आप अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिए। तो 10% लोगों ने अभी से पढ़ना शुरू कर दिया है।
और 90 परसेंट वो विद्यार्थी हैं जो वैकेंसी आने के बाद पढ़ना शुरू करेंगे। तो आप सिलेक्शन, आप खुद को पता चल जाएगा कि वैकेंसी आने के बाद जो शुरू करेंगे उनका सिलेक्शन होगा कि जो पहले से पढ़ना शुरू करेंगे उसका सिलेक्शन होगा। क्योंकि वैकेंसी आने के बाद जो पढ़ना शुरू करेंगे ना, वो एग्जाम तक केवल, एग्जाम तक केवल उनका सिलेबस ही पूरा होगा, ना तो वो प्रॉपर रिवीजन कर पाएंगे ना वो प्रैक्टिस कर पाएंगे। लेकिन जो अभी से पढ़ना शुरू करेंगे तो वैकेंसी आने तक वो सिलेबस पूरा कर लेंगे और वैकेंसी आने के बाद उनके दो ही काम रहेंगे, एक तो रिवीजन करना और ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करना। दोस्तों अब हम बात करते हैं अगला दूसरा टॉपिक है कि फर्स्ट लाइब्रेरी एसोसिएशन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, first library association in India. ये कई बार पूछा जाता है कि भारत में पहला पुस्तकालय संघ, भारत में प्रथम पुस्तकालय संघ कौन सा था? पुस्तकालय संघ, ठीक है ना भाई। बहुत सारे लाइब्रेरी एसोसिएशन बने हुए हैं, लेकिन भारत में पहला पुस्तकालय संघ का क्या नाम था? ठीक है ना दोस्तों, इसकी स्थापना कब हुई, किसके द्वारा की गई, ये सारी चीजें आपको ध्यान रखना। तो पहला जो पुस्तकालय संघ था वो था दोस्तों आंध्र, आंध्र देशा लाइब्रेरी एसोसिएशन। क्या नाम था दोस्तों? आंध्र देशा लाइब्रेरी एसोसिएशन, जिसे वर्तमान में हम क्या कहते हैं, आंध्र प्रदेश पुस्तकालय संघ भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? वर्तमान में उसको आंध्र प्रदेश पुस्तकालय संघ भी कहते हैं। तो आंध्र देश लाइब्रेरी एसोसिएशन जो था ये पहला पुस्तकालय संघ था भारत के अंदर, ठीक है ना। इसको शुरू किया गया था, स्टार्टेड इन, इसको शुरू किया गया था 10 अप्रैल 1914 में। कब किया गया था दोस्तों? 10 अप्रैल 1914 में शुरू किया गया था। और इसको शुरू किया गया था किस व्यक्ति के द्वारा? तो ध्यान रखना है इयांकी, ध्यान रखना इयांकी वेंकटा, वेंकट, इयांकी वेंकटा, वेंकटा रमनैया के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? इयांकी वेंकटा रमनैया के द्वारा जो है इसके क्या किए गए थे दोस्तों, इसको जो है शुरू किया गया था दोस्तों। ये बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं पुस्तकालय विज्ञान के अंदर, जिनका नाम है इयांकी वेंकटा रमैया, रमनैया। तो इयांकी वेंकटा रमैया को क्या कहा जाता है, ध्यान रखना, इस व्यक्ति को कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस व्यक्ति को कहा जाता है the architect, The architect of public library movement, public library movement in India, public library movement in India. इस व्यक्ति को क्या कहा जाता है दोस्तों? इस व्यक्ति को कहा जाता है भारत में, भारत में सार्वजनिक, सार्वजनिक पुस्तकालय आंदोलन, सार्वजनिक पुस्तकालय आंदोलन के वास्तुकार। क्या कहा जाता है दोस्तों? ठीक है ना, इसको क्या कहा जाता है दोस्तों? सार्वजनिक पुस्तकालय आंदोलन के वास्तुकार कहा जाता है। ये कई बार सवाल पूछा जाता है कि भारत में किस व्यक्ति को जो है the architect of public library movement in India, कि भारत में सार्वजनिक पुस्तकालय जो है आंदोलन के वास्तुकार किसे कहा जाता है दोस्तों? इयांकी वेंकटा रमनैया को कहा जाता है। ये सवाल कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। ठीक है, इस व्यक्ति को, इस व्यक्ति का मतलब इयांकी वेंकटा रमैया को पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो इस व्यक्ति को पद्मश्री अवार्ड कब मिला था, ये भी सवाल पूछा जाता परीक्षा के अंदर। ये मिला था आपको उन्नीस सौ बहत्तर में। कब मिला था दोस्तों? उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर इयांकी वेंकटा रमैया जी को ये अवार्ड मिला था। कब मिला था दोस्तों? उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर जो है इनको अवार्ड दिया गया था, पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया था। कब नवाजा गया था दोस्तों? पद्मश्री जो अवार्ड है इनको मिला था दोस्तों। ठीक है, और जो बड़ौदा के जो राजा थे, बड़ौदा के जो महाराजा थे, उन्होंने इनको एक टाइटल से उपाधि दी गई थी और क्या कहा था, जो है ग्रंथालय पितामह। ठीक है ना दोस्तों, ठीक है ना, तो ध्यान रखना है, very important. He was honoured, he was honoured, ठीक है ना, with the title of, with the title of, with the title of Granthalaya, G R A N D H A L A Y A, Granthalaya Pitamah, Granthalaya Pitamah. ठीक है ना दोस्तों, हिंदी में कहते हैं ग्रंथालय, ग्रंथालय पितामह। तो ध्यान रखना है, ग्रंथालय पितामह की जो उपाधि है वो दी गई थी by the Maharaja of Baroda. किसके द्वारा दोस्तों? By the Maharaja of Baroda, Maharaja of Baroda. ठीक है दोस्तों, ये कई बार पूछा जाता है कि महाराजा ऑफ बड़ौदा के द्वारा इयांकी वेंकटा रमैया को ग्रंथालय पितामह की क्या दी गई थी दोस्तों? उपाधि दी गई थी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये सवाल आता है कई बार परीक्षा के अंदर, ध्यान रखना। ठीक है, और जो ये Andhra Desha public library, Andhra Desha library association है, A D L A, A D L A का मतलब क्या होता है? ठीक है ना, आंध्र देसा जो लाइब्रेरी एसोसिएशन पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, क्या पढ़ रहे हैं दोस्तों? आंध्र देश लाइब्रेरी एसोसिएशन, जो भारत में पहला लाइब्रेरी एसोसिएशन है, इसका जो हेड क्वार्टर है, क्या दोस्तों? हेड क्वार्टर। तो हेड क्वार्टर कहाँ था दोस्तों? हेड क्वार्टर मुख्यालय कहाँ पर था? वो था विजयवाड़ा। कहाँ था दोस्तों? विजयवाड़ा। तो आंध्र देश लाइब्रेरी एसोसिएशन का जो हेड क्वार्टर है वो कहाँ था दोस्तों? विजयवाड़ा में था। कहाँ था? विजयवाड़ा में था, ध्यान रखना। तो हमेशा ध्यान रखना, भारत में पहला लाइब्रेरी एसोसिएशन, भारत में पहला पुस्तकालय संघ क्या था? नाम था आंध्र देश लाइब्रेरी एसोसिएशन था, जिसको शुरू किया गया था 10 अप्रैल 1914 में। किसके द्वारा? इयांकी वेंकटा रमैया के द्वारा। उसको पद्मश्री अवार्ड कब मिला? उन्नीस सौ बहत्तर में मिला था। और बड़ौदा के महाराजा ने उनको ग्रंथालय पितामह की उपाधि से नवाजा गया था दोस्तों। और आंध्र देश जो लाइब्रेरी एसोसिएशन है, इनका मुख्यालय क्या है दोस्तों? विजयवाड़ा में है। कहाँ पर है दोस्तों? विजयवाड़ा में है, ध्यान रखना। और इनके द्वारा एक किताब है ग्रंथालय ज्योति, ग्रंथालय ज्योति, ध्यान रखना। तो ग्रंथालय जो ज्योति जो ये बुक है, उन्होंने जो भी लाइब्रेरी मूवमेंट के जो स्पीच व एसेज है वो लिखे गए थे। तो ग्रंथालय ज्योति जो ये वर्क है, ये जो कृति है, ये कृति किसके द्वारा लिखी गई थी दोस्तों? यांकी वेंकटा रामानयर के द्वारा लिखी गई थी, ठीक है ना। ये किसके द्वारा लिखी गई थी? यांकी वेंकटा रामायण के द्वारा लिखी गई थी ग्रंथालय ज्योति। ये कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि ग्रंथालय ज्योति, ठीक है ना, ग्रंथालय ज्योति क्या है? ग्रंथालय ज्योति जो है, it is a collection of essays of speeches, ध्यान रखना, it is a collection of essays and speeches on library movement, ठीक है ना भाई। जो पुस्तकालय आंदोलन के तहत जो भी एसे थे, जो स्पीच थे, उसका क्या है दोस्तों, एक संग्रह होता है। वो संग्रह जो है ग्रंथालय ज्योति में लिख दिया गया है। और ये किसके द्वारा लिखी गई थी? ये इयंकी वेंकटा रामायण के द्वारा लिखी गई दोस्तों, ठीक है दोस्तों। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद हम बात करते हैं तीसरा इंपॉर्टेंट है, वो हम बात करते हैं एनबीटी, ध्यान रखना। तो एनबीटी की फुल फॉर्म क्या होती है दोस्तों? National book trust. क्या है दोस्तों? National book trust. ये भी कई बार सवाल पूछा जाता है। अगर जो विद्यार्थी लाइब्रेरी में काम कर रहे हैं, अगर कोई विद्यार्थी अगर किसी लाइब्रेरी में librarian पद पर काम कर रहे हैं, तो उनको पता है कि एनबीटी क्या होता है। ये नेशनल बुक ट्रस्ट होता है। ये क्या है? It is an Indian publishing house है, ठीक है ना दोस्तों। ये क्या है दोस्तों? It is an Indian publishing house.
इंडियन पब्लिशिंग हाउस, ठीक है ना। इंडियन पब्लिशिंग हाउस का मतलब ये होता है कि भारतीय प्रकाशन हाउस है, ठीक है ना, जहाँ से जो है बच्चों को स्कूल में जो है किताबें जो प्रकाशित की जाती है, तो वो क्या है दोस्तों, ये प्रकाशन हाउस है। क्या है दोस्तों, ये प्रकाशन हाउस है, ध्यान रखना एनबीटी। तो कई बार लाइब्रेरी के अंदर एनबीटी पब्लिकेशन से बहुत सारी किताबें आती है और बहुत शानदार क्वालिटी की जो किताबें होती है। मेरे लाइब्रेरी के अंदर भी एनबीटी की जो किताबें जो है सरकार के द्वारा भेजी जाती है, बच्चों को पढ़ने के लिए बहुत ही अच्छी क्वालिटी की किताबें आती है दोस्तों, ठीक है। और एनबीटी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? एनबीटी की स्थापना हुई थी 1957, उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। और एनबीटी किसके अंतर्गत काम करता है? तो ध्यान रखना, it works under the ministry of, under the ministry of MHRD, ministry of MHRD. MHRD का मतलब क्या होता है दोस्तों? मानव संसाधन, ठीक है ना, मानव संसाधन जो है डिपार्टमेंट के अंदर, तो एमएचआरडी, ठीक है ना। तो ये जो अभी वर्तमान में एमएचआरडी के अंतर्गत ये कार्य करता है दोस्तों। तो कई बार सवाल पूछा जाता है कि नेशनल बुक ट्रस्ट जो है क्या है? ये एक इंडियन पब्लिशिंग हाउस है जिसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्तावन में, और ये वर्तमान में एमएचआरडी के अंतर्गत ये कार्य करता है दोस्तों। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है दोस्तों। एक बार लाइक कर दीजिए इस क्लास को, ताकि मैं आपके सारे कमेंट भी पढ़ रहा हूँ। बिल्कुल लाइक जरूर कर दीजिए इस क्लास को, बहुत सारे विद्यार्थी इसको देख रहे हैं, लाइक कीजिए आप एक बार, क्योंकि आपका जो एक लाइक है मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है कि आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ मैं लेकर आऊँ दोस्तों, ठीक है दोस्तों। आगे उसके बाद हम चौथी चीज पढ़ रहे हैं दोस्तों, नेशनल डाइट लाइब्रेरी। क्या है दोस्तों? नेशनल डाइट लाइब्रेरी। शायद इसका पहली बार नाम सुनना होगा आपने कि भाई नेशनल डाइट लाइब्रेरी क्या होती है दोस्तों, ठीक है ना। नेशनल डाइट लाइब्रेरी क्या होती है, तो ध्यान रखना है कि it is a it is a national library of Japan. क्या है दोस्तों? It is a national library of Japan. तो जापान की क्या है दोस्तों, जो जापान देश है, तो जापान देश की जो है क्या है, राष्ट्रीय पुस्तकालय है। जापान का क्या है दोस्तों, जापान का राष्ट्रीय पुस्तकालय है। ये क्या है दोस्तों, जापान का राष्ट्रीय पुस्तकालय है, ध्यान रखना। और इसकी स्थापना कब हुई थी, ये भी कई बार पूछा जाता है। इसकी स्थापना हुई थी 1948 में। कब हुई थी दोस्तों? इसकी स्थापना 1948 में हुई थी। उसी तरीके से ध्यान रखना है कि, कि लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्या है।
ठीक है ना दोस्तों, कई बार पूछा जाता है कि लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्या है, तो ध्यान रखना लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्या है कि it is a national library of US, it is a national library of USA या यूएस, ठीक है ना। तो ये अमेरिका की राष्ट्रीय पुस्तकालय का नाम है, ध्यान रखना, अमेरिका का राष्ट्रीय पुस्तकालय, ध्यान रखना। कई बार पूछा जाता है परीक्षा के अंक के अंदर कि यूनाइटेड स्टेट्स यानी अमेरिका के राष्ट्रीय पुस्तकालय का नाम क्या है दोस्तों, तो अमेरिका के राष्ट्रीय पुस्तकालय का नाम है लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस। और लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस जो अमेरिका का राष्ट्रीय पुस्तकालय है, और इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? इसकी स्थापना हुई थी 1800। कब हुई थी दोस्तों? इसकी स्थापना जो है 1800 में की गई थी। कब की गई थी दोस्तों? 1800 में की गई थी। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखना है कि कई बार हर कंट्री की जो है, तो ध्यान रखना ये अमेरिका के राष्ट्रीय पुस्तकालय का नाम क्या है? लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस। ये अमेरिका का राष्ट्रीय पुस्तकालय है और इसकी जो स्थापना है, ठीक है दोस्तों, और ये इसकी स्थापना है वो स्थापना कब हुई थी? 1800 में हुई थी। और नेशनल डाइट लाइब्रेरी क्या है? ये जापान का राष्ट्रीय पुस्तकालय है जिसकी स्थापना 1948 में की गई थी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो मेरे कहने का मतलब ये है दोस्तों कि ये जो छोटी-छोटी जो चीज़ें हैं, ठीक है ना, ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं ये Library Science के बेसिक के अंदर आती है और यही से हमेशा परीक्षा के अंदर सवाल बनता है। और बच्चे इन बेसिक चीज़ों में क्या होता है कि कंफ्यूज हो जाते हैं और जब वो कंफ्यूज हो जाते हैं तो एग्जाम के अंदर वो क्या करते हैं दोस्तों, गलत कर देते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आप अच्छे से नोट्स बनाइए, बार-बार रिवीजन कीजिए, बार-बार टेस्ट दीजिए, बार-बार पढ़िए, जिस तरीके से ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में आ जाएगी दोस्तों। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर हमें पीडीएफ दे दीजिए। मैं आप इस क्लास के माध्यम से ये कहना चाहता हूं कि हमारा जो ऐप है उस ऐप को डाउनलोड कीजिए, डाउनलोड करने के बाद फ्री कंटेंट देख लीजिए आप, लेकिन पीडीएफ आपको डाउनलोड करने का जो है उसको प्रिंट आउट निकालने का जो है उपलब्ध नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि मैं ये चाहता हूं कि, कि स्टूडेंट्स खुद मेहनत करें, खुद नोट्स बनाएं। तो जब एक बार ही उसको मेहनत करनी पड़ेगी और जब वो एक बार नोट्स बना लेगा तो उसको ये खुद के दिमाग में रहेगा कि वो चीज़ मैंने कहाँ पर लिखी है, कैसे लिखी है, और दिमाग में उसके याद रहेगी दोस्तों। देखिए मैं सी-, सी-, सीधा सा सिंपल सा एक थ्योरी है कि shortcut is the, shortcut is not a key of success. Shortcut कभी भी सफलता की कुंजी नहीं हो सकती है। You have to work hard, to get government job. आपको सरकारी नौकरी के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। You have to clear the concept of each and every topic. आपको हर एक टॉपिक का कॉन्सेप्ट क्लियर करना होगा। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर हमें एक ऑब्जेक्टिव की किताब बता दो। मैंने उनको नाम बत-, नाम भी बता देता हूँ मैं कि भाई ऑब्जेक्टिव किताब ये लेके आ जाओ। वो ऑब्जेक्टिव पढ़ना शुरू करते हैं। अब डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव पढ़ोगे तो याद थोड़ी होगा आपको। जब तक आपके एक एक टॉपिक का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक कुछ नहीं होगा, ध्यान रखना। एक सफलता का जो कह सकते हैं ना का एक तरीका होता है, ठीक है ना। सफल होने के लिए आपको छह अलग-अलग स्टेप से, छह स्टेप होते हैं librarian बनने के लिए। पहला स्टेप होता है समय पर सिलेबस पूरा करो, दूसरा होता है रिवीजन करो, तीसरा होता है टॉपिक बाय टेस्ट दो, चौथा होता है पार्ट वाइज टेस्ट दो, पांचवा होता है मॉडल पेपर दो, और सबसे लास्ट में एग्जाम से एक महीना पहले जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है उनको जरूर पढ़े, ताकि आपका जो है एक और ही अलग से कॉन्फिडेंस आएगा दोस्तों। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है दोस्तों। सभी लोग एक साथ कमेंट जरूर कीजिएगा। पहला जो सवाल है, ठीक है ना, आज मैंने ये डिसाइड किया है कि मैं बीच में किसी का कमेंट का उत्तर नहीं दूंगा, क्योंकि मैं सबसे पहले टॉपिक पढ़ाऊंगा उसके बाद ही मैं आपके जवाब दूंगा, ध्यान रखना। क्योंकि बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर आप पहले पढ़ाइए उसके बाद जो है कमेंट का जवाब दीजिए। तो पहला सवाल है दोस्तों कि नालंदा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी को किसके द्वारा नष्ट किया गया था? तो नालंदा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी को नष्ट किया गया था बख्तियार खिलजी के द्वारा। और कब किया गया था? 1205 एडी, 1205 ईसा पूर्व में जो है किया गया था दोस्तों, ठीक है। 1205 सन जो है 1205 में इसको नष्ट किया गया था। Who among the following, निम्नलिखित में से किसे भारत में सार्वजनिक पुस्तकालय आंदोलन का वास्तुकार कहा जाता है? तो आंदोलन का वास्तुकार किसे कहा जाता है दोस्तों? इयांकी वेंकटा रामनैया को कहा जाता है। किसे कहा जाता है दोस्तों? इयांकी वेंकटा रामनैया को भारत में सार्वजनिक पुस्तकालय आंदोलन का वास्तुकार कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अगला सवाल है एनबीटी नेशनल बुक ट्रस्ट एक ऑटोनोमस संगठन है, वर्तमान में किसके अंतर्गत कार्य कर रहा है दोस्तों? तो वर्तमान में किसके अंतर्गत, मैंने अभी बताया था एमएचआरडी के अंतर्गत, ठीक है ना भाई, एमएचआरडी के अंतर्गत, जिसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? उन्नीस सौ सत्तावन में। और एनबीटी कहाँ पर है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों? एनबीटी का हेडक्वार्टर है वो है दोस्तों नई दिल्ली में। कहाँ पर है दोस्तों? नई दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। नेशनल डाइट लाइब्रेरी जो किसकी राष्ट्रीय लाइब्रेरी है दोस्तों? तो नेशनल डाइट लाइब्रेरी जो है जापान की है और इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 1948 में इसकी स्थापना की गई थी दोस्तों। अगला है APLA, APLA Andhra Pradesh library association. तो आंध्र प्रदेश लाइब्रेरी एसोसिएशन जो ये फर्स्ट लाइब्रेरी एसोसिएशन कहा जाता है, इसको क्या कहा जाता है दोस्तों? फर्स्ट लाइब्रेरी एसोसिएशन, भारत का पहला पुस्तकालय संघ जो है उसकी स्थापना कब हुई थी? 1914 में हुई थी। कहाँ पर हुई थी दोस्तों? 1914 में हुई थी, ध्यान रखना। जिसका हेड क्वार्टर है, इसका हेड क्वार्टर कहाँ है दोस्तों? विजयवाड़ा। कहाँ पर था हेड क्वार्टर? इसका हेड क्वार्टर जो है विजयवाड़ा में था दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आज की जो क्लास है यहाँ पर जो है समाप्त होती है। ठीक है ना, आप अच्छे से नोट्स बनाइए, बार बार रिवीजन कीजिए, ठीक है ना। और जो ये बेसिक जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, और मैं पढ़ाते समय एक ही चीज़ रखता हूँ कि मैं आप लोगों को जो कंपटीशन एग्जाम के अंदर जो चीज़ें पूछी जाती है उसके आधार पर ही मैं आपको कंटेंट लिखा रहा हूँ। मैं फालतू चीज़ें जो टॉपिक टू टॉपिक मैं आपको करवा रहा हूँ, क्योंकि टॉपिक से टॉपिक करने से आपको ये फ़ायदा मिलेगा कि आपको टॉपिक वाइज कॉन्सेप्ट क्लियर होगा दोस्तों। और जो विद्यार्थी जिन्होंने अभी तक किताब जो लेना चाहते वो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे जो मैसेज कीजिए, हम लिंक प्रोवाइड करवा देंगे। और ये जो सेकंड वॉल्यूम है, इस सेकंड वॉल्यूम की जो प्रमुख विशेषता ये है कि इसके अंदर तेरह ओल्ड पेपर है, तेरह जो है पुराने पेपर है। और ये किताब क्या है दोस्तों, बाईलिंगुअल है। इसमें हर क्वेश्चन और जो है ऑप्शन हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया हुआ है दोस्तों। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें जो भी पेपर दिया हुआ है, क्वेश्चन जो उनका आंसर है वो आंसर उसी पेज के नीचे दिए गए हैं दोस्तों, इसी पेज के नीचे दिए गए हैं दोस्तों। तो ये सेकंड वॉल्यूम जो है आपको 26 जनवरी से आपको मार्केट में देखने को मिलेगी दोस्तों। 26 जनवरी से आप घर बैठे जो है मंगवा सकते हैं। और इस बार जो किताब है आपके घर पर गवर्नमेंट डाक, गवर्नमेंट पोस्ट से आपके वहाँ आएगी, ताकि किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं रहे दोस्तों। और जो भी विद्यार्थी bihar librarian की तैयारी करना चाहते हैं उन सबसे मैं पहले ये कहना चाहता हूँ कि जो भी टीचर, जिस टीचर से आप पढ़ना चाहते हो वहाँ से पढ़ सकते हो, लेकिन जो टॉपिक मैंने पढ़ाया है वो अन्य टीचर से भी पढ़िए। हमारे टॉपिक मैंने जो पढ़ाया है वो अन्य टीचर से भी पढ़ के देखिए। जिस टीचर की भाषा आपको समझ में आती है वहाँ से पढ़िए। लेकिन एक ध्यान रखना, एक विशेष बात कि कोर्स लेने से पहले आप उस टीचर का ऐप के अंदर जाइए और ऐप के अंदर जाके फ्री क्लासेस जरूर देखिए दोस्तों, क्योंकि आजकल यूट्यूब पर जो ज़माना है, यूट्यूब पर बहुत बड़ी-बड़ी बातें लोग करते हैं कि हम, हम जो है वीडियो देंगे, हम टॉपिक बाय टेस्ट देंगे, हम पार्ट बाय टेस्ट देंगे, लेकिन आप ऐप के अंदर जाके देखिए कि वास्तव में जो है उसका कंटेंट देखिए, ऐप के अंदर जाके फ्री कंटेंट देखिए, उससे आपको पता चलेगा कि वास्तव में सही जो है क्या है, जो कह रहे हैं वो है, है, है या नहीं है दोस्तों। इसलिए आपको सबसे पहले यही कहना चाहता हूँ कि आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए और उस ऐप के अंदर जाके ज़रूर देखें, आपको पता चलेगा कि जो चीज़ें हम बता रहे हैं आपको, इस बार हम आपको क्या कर रहे हैं दोस्तों, न्यू अपडेटेड कोर्स।
ठीक है ना। हम आप लोगों के लिए क्या लेकर आए दोस्तों, न्यू अपडेटेड कोर्स, जिसके अंदर हर एक टॉपिक का आपको वीडियो मिलेगा, वीडियो के नीचे पीडीएफ मिलेगा, नोट्स बनाना है, और पीडीएफ के नीचे आपको अभी क्या मिलेगा दोस्तों, टेस्ट मिलेगा। और जैसे ही वैकेंसी आएगी उसके बाद हम डेली लाइव एमसीक्यू क्लास शुरू करेंगे। क्या करेंगे दोस्तों, लाइव एमसीक्यू क्लास शुरू करेंगे, जिसमें आपके किसी प्रकार का जो डाउट होगा वो डाउट क्लियर हो जाएगा दोस्तों। और सबसे बड़ी बात है कि हम आपको तीन तरह की टेस्ट सीरीज देंगे दोस्तों। तो अभी आपको ऐप के अंदर उपलब्ध है टॉपिक बाय टेस्ट, ठीक है ना। अभी ऐप के अंदर क्या है दोस्तों, टॉपिक बाय टेस्ट है, और अभी वर्तमान में ऐप के अंदर पार्ट बाय टेस्ट भी दिया हुआ है, आप देख सकते हैं हर पार्ट में टेस्ट दिया हुआ है। और जल्द हम आपके जो है वैकेंसी आने के बाद आपको डेली मॉडल पेपर शुरू करेंगे दोस्तों। क्या शुरू करेंगे दोस्तों, डेली मॉडल पेपर शुरू करेंगे, और जिसमें आपका जो है कॉन्सेप्ट है वो आपका क्लियर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, डेली है, और हमारा जो कंटेंट है वो आपको ध्यान रखना बाइलिंगुअल रहेगा। तो मैं अभी से आपके लिए प्रैक्टिस करवा रहे हैं कि अगर कंटेंट बाइलिंगुअल होगा तो आप किसी भी क्वेश्चन और ऑप्शन को आसानी से समझ पाएंगे, क्योंकि एग्जाम के अंदर इतनी शुद्ध हिंदी आती है कि आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हो। इसलिए हमने क्वेश्चन और ऑप्शन दोनों बाइलिंगुअल में हम चाह मैं चाहता हूं कि अभी से आप बाइलिंगुअल क्वेश्चन आंसर को पढ़ो, ताकि बाद में आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, और इसी तरीके से मेरे साथ जुड़े रहिए। हम बहुत सारी चीज़ें आपके साथ करने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, लगातार मेहनत कीजिए, नोट्स बनाइए, बार बार रिवीजन कीजिए, बार बार टेस्ट दीजिए, जिससे आपके अंदर जो है एक कॉन्फिडेंस आएगा और वही कॉन्फिडेंस आपको जो है अंतिम सफलता तक पहुंचाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच.